Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homeopathy. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत important homeopathic medicine nuphar lutea के बारे में। ये एक हर्बल प्रिपरेशन होता है, यानी प्लांट किंगडम से आने वाली बहुत ही ज़्यादा मशहूर होम्योपैथिक दवा है। इसका प्रयोग मेल और फीमेल के रीजनरेटिव ऑर्गन्स यानी सेक्सुअल ऑर्गन्स पर काम करने वाली एक बहुत अच्छी दवा है। इसका जो कॉमन नेम होता है वो है वाटर लिली या पॉन्ड लिली भी जिसको बोला जाता है, येलो पॉन्ड लिली, क्योंकि येलो कलर के इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो होते हैं और ज़्यादातर ये वाटर एरिया में होता है। जैसे लोटस होता है पानी में पाया जाता है, वैसे ही ये जो पौधा होता है, ये जो प्लांट होता है, ये लिली के फॉर्म में होता है और पानी में पाया जाता है। होम्योपैथिक प्रिपरेशन की अगर हम बात करें तो इसका प्रिपरेशन पूरे पौधे से किया जाता है और इसका मदर टिंचर ही ज़्यादातर प्रयोग में लाया जाता है। इसका जो एक्शन होता है ये मेल और फीमेल दोनों में बहुत अच्छा देखा जाता है और ख़ास करके ये देखा जाता है अगर कोई जो स्फीयर्स होते हैं मेल्स के अंदर इम्पोर्टेंस के केस में, लिबिडो के केस में इसका एक्शन बहुत अच्छा होता है। एक एक करके हम सारे सिम्टम्स को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लिबिडो की। अगर मेल्स के अंदर लिबिडो की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, लिबिडो मतलब सेक्सुअल डिज़ायर्स बहुत ही कम हैं, इवन जो न्यूली मैरिड लोग हैं उनके अंदर भी सेक्सुअल डिज़ायर्स बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, पार्ट्स बिल्कुल रिलैक्स्ड हो चुके हैं, जो ऑर्गन्स हैं, जो मेल्स के ऑर्गन हैं वो उसमें कोई रिएक्शंस नहीं होते हैं, तो उन सारी कंडीशंस में nuphar lutea लिया जाता है। nuphar lutea को भी लिया जाता है इम्पोर्टेंस के केस में, यानी कि चाहे ओवर यूज़ ऑफ ऑर्गन्स हुआ हो या पहले कोई ऐसी दवाइयाँ खाई हुई हों जिसमें बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड रहा हो और पहले उसको सारे इरेक्शंस वगैरह मिले लेकिन अभी इरेक्शंस की पूरी तरह से कमी हो चुकी है, यानी इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो चुका है, वहाँ पर भी ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा इसमें जो पार्ट्स होते हैं बिल्कुल कोल्ड और रिलैक्स्ड हो जाते हैं, कोई सेंसेशन उसमें नहीं होती है, वहाँ पर भी इसका अच्छा प्रयोग रहता है। जैसा कि मैंने बताया कि इसका जो प्रयोग होता है after taking any kind of medicine, चाहे वो आयुर्वेदिक मेडिसिन हो, चाहे वो एलोपैथिक मेडिसिन हो या कोई भी दूसरी जड़ी बूटी वगैरह जो दवाइयाँ होती हैं, उसको लेने के बाद आ, कुछ समय के बाद आपको बहुत सीवियर साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं, वहाँ पर भी ये दवा का जो कंट्रोल है बहुत अच्छा है। तुरंत के तुरंत सारे सिम्टम्स पे कंट्रोल करके आपके जो ऑर्गन्स होते हैं उनकी जो नॉर्मल फंक्शनिंग होती है उसको स्टार्ट करती है। इसके अलावा इसका प्रयोग होता है इजैकुलेशन के केस में। इजैकुलेशन अगर आ, किसी भी समय होता रहे, स्टूल पास करते के समय या यूरिन पास करते समय, यानी सोते समय भी अगर इसमें इजैकुलेशन होता है, डिस्चार्ज हो जाता है, अनजाने में डिस्चार्ज हो जाता है, उस केस में भी ये दवा बहुत अच्छा काम करती है।
लिबिडो इम्पोटेंस के केस में और इसके अलावा इसका बहुत अच्छा प्रयोग रहता है जब इम्पोटेंस का कारण बन रहा हो कि जो स्पर्म्स होते हैं उनका जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं है। एजोस्पर्मिया या ओलिगोस्पर्मिया यानी स्पर्म्स बिल्कुल नहीं है, उस कंडीशन पर भी ये दवा अच्छा काम करेगी। इसके अलावा अगर स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं है या कुछ ही स्पर्म्स पाए जाते हैं तो उस कंडीशन में अगर आपको इम्पोटेंस की प्रॉब्लम हो रही है वहाँ पर भी ये दवा काम आती है। यानी आपने पूरा अपना स्पर्म काउंट कराया, स्पर्म एनालिसिस करवाया, उसमें आपको पता चला कि स्पर्म की क्वांटिटी सही नहीं है या स्पर्म की मोटिलिटी सही नहीं है, तभी भी nuphar lutea दवा बहुत अच्छा काम करती है। ये इसका जो मेन फंक्शन होता है ये रीजनरेटिव ऑर्गन्स के ऊपर उनका काम करती है, इम्पोटेंस को ख़त्म करती है। पीई और ईडी के लिए तो ये बहुत ही अच्छी दवा है। अगर हम बात करते हैं फीमेल्स के लिए तो ये दवा ऐसा नहीं है कि सिर्फ अब मेल्स मेल्स पे ही काम करती है, फीमेल्स के ऊपर भी अच्छा इसका बहुत अच्छा काम रहता है। इसमें जो डिज़ायर्स होते हैं फीमेल्स के अंदर उसको इंक्रीज़ करती है, तो मेल और फीमेल के लिबिडो के लिए बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है जो कई बार इग्नोर्ड रह जाता है, वो ये है कि जो जो डायरिया या डिसेंट्री होती है वो बहुत ज़्यादा इसमें मार्क्ड होती है। अगर कोई भी दवाइयाँ आपने खाई हों उसके कारण आपका पेट ख़राब हो गया हो, बहुत ज़्यादा आपको लूज़ मोशन लग जाते हों, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा एग्रावेशन होती हो, तब ये दवा काम आती है। तो इस दवा को लेने के लिए अगर आपका पेट हमेशा सुबह सुबह ही ख़राब रहता हो, तुरंत रश करके आपको स्टूल पास करने के लिए जाना पड़ता हो, तभी भी nuphar lutea को आप दवा ले सकते हैं। इसका इस, जो दूसरा इंडिकेशन रहेगा कि सेक्सुअल ऑर्गन्स की भी प्रॉब्लम है, पेट भी ख़राब है, तो ये दवा आप ले सकते हैं। इसके अलावा इसका एक प्रयोग रहता है स्किन कंडीशन पर। स्किन कंडीशन पर अगर बहुत ज़्यादा हीट बॉयल्स हो रहे हों या सोराइसिस की जो प्रॉब्लम होती है जिसमें परत की परत जो है हार्ड हो जाती है आपकी स्किन की, स्पेशली ये जो पार्ट्स होते हैं वहाँ पर स्किन बिल्कुल हार्ड वाइट कलर की एक चमड़ी से इकट्ठी हो जाती है, वो और खुजाने से भी बहुत ज़्यादा खुजली बढ़ जाती है और बिना खुजाए भी पेशेंट रह नहीं पाता है। तो सोराइसिस के केस में और फोड़े फुंसी के केस में भी nuphar lutea बहुत अच्छा काम करती है। ये दवा अगर सेक्सुअल ऑर्गन्स के पास फोड़े फुंसी आपको हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा खुश्की होती है, वहाँ पर ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है, इचिंग बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर भी nuphar lutea काम आती है। तो ये तीन चार जो इंडिकेशंस होते हैं उसमें काम आती है। सबसे लास्ट जो इंडिकेशन होता है ये आपकी स्ट्रेंथ और स्टैमिना को बढ़ाती है। तो अगेन वही जो स्टैमिना की प्रॉब्लम होती है, सेक्सुअल ऑर्गन्स में जो रिलैक्सेशन हो जाती है, पार्ट्स बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं, डिज़ायर्स नहीं आते हैं, इवन जो न्यूली मैरिड लोग होते हैं उनके अंदर भी डिज़ायर्स की अगर कमी होती है, ऑल because of either आपने दवाइयाँ कुछ गलत खा ली हों या कोई और दूसरी रीज़न हो, ओवर यूज़ के कारण भी अगर आपको ये सारी तकलीफ़ अभी आ रही है, तब आप nuphar lutea दवा ले सकते हैं।
अब हम बात करते हैं इसके लेने के तरीके के बारे में। तो इस तरीक़ों को जैसे मैंने बताया कि इसको मदर टिंचर फॉर्म में ही लिया जाता है, तो इसको मदर टिंचर की आप बड़ी बॉटल परचेज़ कर सकते हैं। इसको कम से कम दो से तीन महीने आपको लगातार लेना रहेगा। आधे ग्लास पानी में 10 से 20 ड्रॉप्स आप डाल करके दिन में दो से तीन बार आप ले सकते हैं। अगर हम बात करें इसके प्रिकॉशन की, तो इसको लेने के आधे घंटे आगे पीछे आपको खाना नहीं खाना है। साथ के साथ अगर आपने इस दवा को लेने जा रहे हैं तो माउथ में किसी भी तरह का स्मेल, कोई ऑर्डर नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप इलायची वगैरह ले लेते हैं या कोई ऐसी चीज़ जिसमें बहुत देर तक आपके माउथ में स्मेल रहती है, माउथ फ्रेशनर वगैरह का स्मेल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये इसके असर को कम कर देती है। इसके अलावा दवा का स्टोरेज आपको कूल एंड ड्राई प्लेस पे करना है। फ्रिज में इस दवा को बिल्कुल नहीं रखना है। बहुत सारे लोग फ्रिज में रख देते हैं, तो इस दवा को फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखना है। ठंडी जगह में ज़रूर रखना है, लेकिन वहाँ पे ड्राइनेस होना चाहिए और वहाँ पे लाइट नहीं होनी चाहिए, तो ऐसी जगह पर आप इसको स्टोर कर सकते हैं। ये दवा 20 से लेकर 70-80 साल तक के सभी लोग ले सकते हैं। कोई दवाइयाँ भी अगर आपकी चल रही हैं तभी भी आप इस दवा को बिल्कुल सेफली ले सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी nuphar lutea homeopathic medicine के बारे में। इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आप इसको लिमिटेड क्वांटिटी से ज़्यादा लेते हैं या एक समय से आप लगातार इसको लिए चले जाते हैं तभी भी इसका नुकसान आपको हो सकता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी nuphar lutea homeopathic medicine के बारे में। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन हमको पसंद आई होगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.